कोर्बा में चोरों के होसले बुलंद है फिर चोरी की वारदात को अंजाम दे रहे हैं रामपुर चौकी शेत के आरामसीन इलाके में अग्यात चोरों ने घर के छट को तोड़ कर नगस सत्तर हजार सहित सामान पर कर दिये पवन कुमार घर में एक किराना की दुकान का संचालन करता है उसने बताया कि बीती रात उसका भाई रात तीन बजे सोने गया उसके बाद उसके माता पिता सुबा पांच बजे उठे तो चोरी का पता चला गल्ले में रखा सत्तर हजार रुपए और दो मोबाईल की चोरी हो गई गटना की जानकारी पवन कुमार ने रामपुर पुलिस को दी पुलिस ने मामले की जान शुरू कर दी है तीन बज़ के 17 मिनट के बाद मेरा भाई सोया उसके बाद 5 बज़े मेरे मम्मी पापा उठे तब देखे कि घर से दो मोबाईल एक पापा के रोम से एक रोम से और मेरे गल्ले से सत्तरा जार लगभग पैसा चोरी हो गया है जब हम सुबह उठे तब हमें पता चला कि हमारे गार से छोरी हो गया है क्या लगता है किस तकार चोरी किया होगा कहा तो चोरी होगा अब मैं कैसे बता सकता हूँ लेकिन इतना जानता हूँ कि होगा तो कोई चोरी अग्यात मेडिया फोर सपोर्ट के लिए राम कुमार यादव की रिपोर्ट